मध्य प्रदेश में नवंबर के महीने में विधानसभा के चुनाव होने हैं। पाँच साल बाद जनता को नेताओं की किस्मत पर फैसला करना है। ऐसे में मध्य प्रदेश का हर वर्ग नेताओं के लिए कीमती हो गया है। इस बार अंबेडकर की जयंती को भी नेताओं ने भुनाने की कोशिश की। सबसे बड़ी कोशिश सूबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की। उन्होंने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली महू में एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि अंबेडकर के पाँच प्रमुख स्थानों को पंच तीर्थ की मान्यता दी जाएगी और सरकार द्वारा चलाई जाने वाली मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के अंतर्गत इन पाँचों तीर्थों का भ्रमण जनता को कराया जाएगा। इसके अलावा महू में लगभग साढ़े तीन एकड़ जमीन पर भी एक बड़ी धर्मशाला बनेगी, जिसमें अंबेडकर वादियों के ठहरने की व्यवस्था की जाएगी। सबसे पहले सुनिए शिवराज सिंह चौहान ने अंबेडकर जयंती पर अंबेडकर वादियों को लुभाने में कोई कसर नहीं छोड़ी और क्या कहा। संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 132वीं जयंती के मौके पर इंदौर के महू में बाबा साहब अंबेडकर की जन्मस्थली पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के लिए राज्यपाल मंगूभाई पटेल और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पहुँचे। मुख्यमंत्री ने इस मौके पर बताया कि अंबेडकर की जन्मस्थली को लेकर तीर्थ दर्शन योजना बनाई गई है और इस स्थान को तीर्थ दर्शन योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है। महू के अलावा अंबेडकर की दीक्षा भूमि, अंबेडकर ग्रंथालय एवं शोध केंद्र नागपुर, परिनिर्वाण भूमि, अंबेडकर राष्ट्रीय स्मारक दिल्ली, चैत्य भूमि, अंबेडकर स्मारक, इंदु मिल कंपाउंड मुंबई और संत रविदास मंदिर वाराणसी को पंचतीर्थ नाम दिया गया है। पंचतीर्थ को मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना में भी शामिल किया गया है।
डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की जयंती है। मैं उनके चरणों में प्रणाम करता हूँ और हमने ये फैसला किया है कि पंचतीर्थ, जन्मभूमि महू, शिक्षा भूमि लंदन, दीक्षा भूमि नागपुर, महापरिनिर्वाण भूमि दिल्ली और चैत्य भूमि जहाँ अंतिम संस्कार हुआ मुंबई। मुझे कहते हुए गर्व है कि महू में अगर बाबा साहब का स्मारक बनाने का सौभाग्य मिला तो हमें मिला। पंचतीर्थ का निर्माण और वहाँ सभी आवश्यक व्यवस्थाएँ। मैं प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी को भी हृदय से धन्यवाद देता हूँ कि उसके लिए उनके मार्गदर्शन में काम हुआ और मध्य प्रदेश का ये सौभाग्य है कि हमने तय किया है कि इन पंच तीर्थ को हम मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के अंतर्गत जोड़ रहे हैं, हमने जोड़ दिया है। पंच तीर्थ में से एक तीर्थ है लंदन। तो पाँचों तीर्थों को जो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के जीवन से संबंधित है, तीर्थ यात्रा के अंतर्गत जोड़ा जा रहा है। दूसरे कई दिनों से वह मांग थी, स्मारक तो हमने बना दिया, लेकिन वहाँ कोई एक अच्छी धर्मशाला, क्योंकि जब उनके अनुयायी आते हैं, प्रदेश के बाहर से बड़ी संख्या में आते हैं, पहले आते थे तो रुकने की कहीं व्यवस्था नहीं रहती थी, स्टेशन पर उतरते थे और अपने हाथों में सामान लेके अपना भोजन भी साथ लाते थे। तब हमने कई वर्षों पहले तय किया था कि डॉक्टर अंबेडकर महाकुंभ का आयोजन होगा,
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि एक जमाना था कि जब यहाँ स्मारक नहीं था। मुझे इस बात पर गर्व है कि हमने यहाँ स्मारक बनाया और अब हम यहाँ की साढ़े तीन एकड़ ज़मीन पर विकास के दूसरे कार्य भी करेंगे। यहाँ एक धर्मशाला या गेस्ट हाउस का निर्माण भी किया जाएगा।
लेकिन आज मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि सेना की एनओसी मिल गई है। उस साढ़े तीन एकड़ जमीन को हम संबंधित समिति को लीज पे दे के डॉक्टर बाबा साहब मेमोरियल समिति को वहाँ भक्तों के, श्रद्धालुओं के रुकने की, ठहरने की और जो आवश्यक व्यवस्थाएं वहाँ करनी हो समिति के साथ मिलके वो भी की जाएगी। आज मैं फिर एक बार बाबा साहब के चरणों में प्रणाम करता हूँ। वो संविधान निर्माता है और हम सब संविधान के अनुसार अनुसार शासन चलाने का काम कर रहे हैं।
गौरतलब है कि राज्य सरकार ने डॉक्टर अंबेडकर जयंती के मौके पर मध्य प्रदेश में सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है। इस आशय की सूचना भी गुरुवार को सामान्य प्रशासन विभाग ने जारी कर दी थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर सिर्फ शिवराज सिंह चौहान ही नहीं बल्कि दूसरे दलों के नेता भी उनके फॉलोअर्स को अपना बनाने की होड़ में नजर आए।
उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और चंद्रशेखर रावण, जो कि भीम आर्मी के संयोजक और राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वे भी महू पहुंचे और कुछ तस्वीरें उनकी भी सामने आईं और महू में उन्होंने अंबेडकर जयंती पर पुष्पार्चन करते हुए एक तरह से भाजपा के खिलाफ एक संयुक्त विपक्षी मोर्चा खड़ा करने की कोशिश की। इसके पहले पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ भी महू पहुंचे और उन्होंने अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण करते हुए कहा कि शिवराज सिंह चौहान अंबेडकरवादियों को धोखा दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि महू को लेकर पिछले दिनों किए गए ऐलान अब तक पूरे नहीं हुए थे। तो कुल मिलाकर महू में 14 अप्रैल को जब अंबेडकर जयंती थी, तब सियासी बयानों की होड़ लगी रही। सबका निशाना अंबेडकर के नाम पर उनके अनुयायियों को अपना बनाने की ओर था। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।